तो हई गाईस, बहुत-बहुत स्वागत है टेकिन Hindi YouTube चनल पर कैस आज का वीडियो में जैसे आप स्क्रीन पर देख भाया है अटोमेटिक जो next हो रहा है अटोमेटिक पेज नेक्स्ट हो रहा है अटोमेटिक स्क्रोल हो रहा है ऐसे कोई भी मैं टच नहीं कर रहा हूँ यह setting आप कुछ करना है और यहां पर अगर आप यह sorts वीडियो भी देख रहा हूँ आप वहां पर next कर सकते हो automatic यह scroll कर सकते हो उसका आप set कर सकते हो कितना speed आप set करना जाते हो कितना speed में आप next करना जाते हो कौन से वीडियो को आप next करना जाते हो सब कुछ आप set कर सकते हो और बहुत यह professional तरीके से आप इसको set कर सकते हो आपका mobile में आपका mobile को customize कर सकते हो चलिए इस तो यह वीडियो सुरू करते हैं देख लेटे क्या क्या setting करना आपका mobile पर सबसे पहले आपको मैं दिखा दूँ जैसे मैं पहले बताई कि अगर आप YouTube में कुछ भी सर्च कर रहे हो और सर्च करने के बाद उहां पर बहुत सार वीडियो आ जाता है आपको एक एक करके next करना पता है स्क्रोल करना पड़ता है तो आपको यह जो काम बहुत ही आसानी से कर सकता है आपका जो नेक्स नेक्स होते जाएगा और यह जो है बिल्गुल मैं टेच नहीं करना हूँ आपको मैं सेटिंग दिखा हूँ का कैसे करना है तो सबसे बहले आपका mobile पर एक application का जूरत है जो Google Play Store में फ्री में मिल जाएगा बिल्कुल Trusted App है और यह कोई promoted वीडियो नहीं है प्रोमोशनल वीडियो नहीं है आपको बस जानकर इदेनी के लिए वीडियो बना रहा हूँ तो सबसे पहले प्लेश्टोर में जाना है और यहाँ पर प्लेश्टोर में जाने के बाद सेर्च करना है आपको यहाँ बहुत सार अप्लिकेशन खुल जागा जो सबसे बेस्ट है मैंने पहले बता दिए कोई promoted वीडियो नहीं है तो easy scroll जो option आ रहा है आपको यहाँ पर दिखाई देगा आपको यहाँ पर जाके अलाव कर देना है यहाँ पर पहुत सार ओसन को आउन कर देना दोनों गिंव जाएगा उसे बदो और कुछ करने के जुरूत नहीं simply बैक हो जाना है है यहाँ पर एड़ जो है खाली एक ही एड़ आएगा जैससे आप पहले ओपन करोगे इंड उसक पर next कर लेना है and cross कर लेना है इसमें add बहुत ही कम है यहां पर do not notify पर जाना है and close पर कर देना है देखिए अभी आपको कुछ नहीं करना नीचे आपको जो start बटन अरा है start को उपर click कर लेना है and guys देखिए जैसे आप यह on कर दोगे आपके बास यहां पर option खुल जागा यहां यहां पर right side में arrow वाल option खुल जागा arrow next बहुत सारा and left side में आपको step option खुलेगा अभी आपको देखिए क्या setting करना है कुछ customer setting करना है यहां पर right side बड़ा option है अगर आप यह रग दोगी तो बहुत जादा है बहुत गंदा दिखाई देगा skin को तो आपको simply जाना है and यहां प पर जो option आ रहा है general setting scroll apps other and premium तो general setting पर आपको सब कुछ general setting में मिल जाएगा scroll पर आपको सब कुछ scrolling के लिए option मिलेगा speed कम जड़ा करने के लिए app अगर आप चाते हो कि यहां पर यह on करके कोई particular app में यह set करना चाते हो तो आप कर सकतो otherwise आपको setting करने का जोरूत नहीं तो automatic scrolling option आ यहां पर देखिए जो जो option set होके रखा है आपको set करना है अगर आप चाते हो तो यहां पर square पर लगा सकतो अगर मैं आपको सजेश्ट करूँगा यहां पर इसका कोई भी जोरूत नहीं है तो आपको just simply अगर आप रखना चाते हो फिर भी background जो है आप बिल्कुल white या black कर जीजेगा एंड यहां पर okay हो जाएगा एंड उसके बाद अगर और और भी आप white करना चाहते हो कर सकतो simply यहां पर दिखाए नहीं देगा simple normal सा दिखाए देगा आपको यह बाला option रखना है अगर आप बिल्कुल zero करना चाहते हो तो आप यहां पर छोटा बड़ा कर सकते हो साइज इसको अटो स्कोलिंग का जो स्पीड है 16% 17% आप कितना रखना चाहते हो आप कर सकतो आप जैसे बढ़ा दोगे आपका स्पीड यहां बढ़ जाएगा अगर आप और बढ़ाना चाहते हो और भी बढ़ा सकतो बढ़ आपको यहां पर मैं सजेस्ट करूंगा जो normal default option है उसम आपको back हो जाना है कंई आपका sqy Craft यह चो बार है आपको लुख योड़ा कर सकती हो तो आप यहां पर कहाँ बी आप Lego कर सकते हो कोई आप लास्ट में देखोगे बहुत ज़्यादा स्पीड बढ़ेगा उपर जाने के लिए उपर की तरफ एंड निची जाने के लिए निचे की तरह आपको स्क्रोल करना है जितना ज़्यादा स्क्रोल करोगे जितना ज़्यादा आप टैप करोगे उतना ज़्यादा स्पीड ब यहां पर बढ़ जाएगा। यहां पर फिप्रों को और ऑपको देखना है तो और को यहां पर इंस्टागम पर पिज आना है और यहां पर देखी डबल टैप करना है उसके बाद ऑटमैटिक नेक्स्ट होते जाएगा तो सेम प्रोसेज आप कोई भी ब्रॉजर या कोई भी आपली किसन या कोई वेब नमस्कार